दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं Urmilesh. आपको याद होगा राज्यसभा में आम आदमी पार्टी के दो सांसद संजय सिंह और राघव चड्ढा को संसद के पिछले सत्र यानी स्पेशल जो सेशन है उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूं, इसके पहले जो सेशन था मानसून सेशन, उसमें सस्पेंड किया गया था। उनकी मेंबरशिप को उनके संसद के सभा कक्ष में यानी राज्यसभा के सभा कक्ष में बैठक स्थल पर आना प्रतिबंधित कर दिया गया था। दोस्तों, मणिपुर के इश्यू पर संजय सिंह ने प्रोटेस्ट किया था, कुछ नारे भी लगाए होंगे, मांग की थी कि इस पर एक आ, खास ढंग से बहस की जाए, लेकिन उस पर सरकार उस समय तैयार नहीं थी। तो मणिपुर के इश्यू पर अपनी मांग को पुरजोर ढंग से रखने के प्रयासों के दौरान उनको सस्पेंड किया गया। राघव चड्ढा से निश्चित रूप से गलती हुई थी और उन्होंने जो पेपर पेश किया था उसमें कुछ ऐसे मेंबरान का नाम डाल दिया था जिन्होंने उनके प्रस्ताव को इंडोर्स नहीं किया था। तो इसे सदन में ही बल्कि माननीय गृह मंत्री तक ने इसको बहुत आपत्तिजनक मांगा, माना था और कहा था कि ये गलत है और ये एक तरह का फ्रॉड हुआ है, इसलिए इसकी विशेषाधिकार समिति से जांच कराई जाए। और वो मामला चल रहा है। लेकिन दोस्तों, मैं ये दोनों का सवाल आज इसलिए उठा रहा हूं कि इन दोनों ने जो गलतियां की, जो इनकी, इनसे संसदीय मामलों में जो कमियां रही, तकनीकी हो सकती हैं, कुछ व्यवहार संबंधी हो सकती हैं, हल्की फुल्के कि भाई आप वेल में क्यों आ गए, वेल में लोग आते रहते हैं। भारतीय जनता पार्टी के सदस्य जो विपक्ष में थे तो अक्सर आते रहते थे। हमने तो Parliament को कवर किया है, लंबे समय तक देखा है। लेकिन दोस्तों, इसी Parliament के विशेष सत्र में भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद जिनका नाम है Ramesh Bidhuri, और जो भारत की राष्ट्रीय जो राजधानी है दिल्ली, उस दिल्ली के भी साउथ दिल्ली क्षेत्र से वो सांसद निर्वाचित हैं भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर। उन्होंने एक इतिहास रच दिया। इतिहास रच दिया जब मैं कह रहा हूं तो ये पॉजिटिव अर्थों में भी ये मुहावरा चलता है और बहुत निगेटिव अर्थों में भी ये चलता है। लेकिन Ramesh Bidhuri ने जो इतिहास रचा वो बेहद निगेटिव, निगेटिव कहने से भी हल्का पड़ता है, शायद घनघोर आपत्तिजनक, शर्मनाक। जितने एडजेक्टिव आपके पास हैं किसी भी शर्मा, शर्मनाक घटना के लिए, वो सब आप इस्तेमाल कर लें तो भी एक कम पड़ेगा। न भूतो न भविष्यति, ऐसा न तो भारत की संसद में कभी हुआ था और हम आशा करेंगे भारत के एक नागरिक के तौर पे और एक पत्रकार के तौर पे ये कि कभी न हो। इन्होंने बहुजन समाज पार्टी के अमरोहा से सांसद, Lok Sabha के जनता द्वारा निर्वाचित, हर समाज, हर जाति, हर बिरादरी, हर धर्म के जो मतदाता होंगे अमरोहा के, उनके द्वारा निर्वाचित Danish Ali साहब को जिस, जिस, जिन शब्दों के इस्तेमाल से इन्होंने संबोधित किया, गालियाँ दी, वो अनप्रेसिडेंटेड है। मैं पहले सोच रहा था कि इन गालियों का इस्तेमाल मैं सामने नहीं करूँगा आज अपने कार्यक्रम में। क्यों नहीं करूँगा? क्योंकि एक्सपेंज करने का फैसला सदन के प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने किया और उसको बाद में स्पीकर साहब ने कंफर्म भी किया होगा। लेकिन दोस्तों, उन गालियों को Danish Ali ने स्पीकर को लिखे हुए पत्र में दर्ज कर दिया है, इसलिए वो तो ऑन रिकॉर्ड अब हो गया है। और शायद यही कारण है कि देश के तमाम बड़े अखबारों ने बहुत ही जो गंभीर और बहुत ही प्रोफेशनल जो न्यूज़पेपर्स कहे जाते हैं, उन्होंने भी उन गालियों को दर्ज किया है, छापा है, शायद इसलिए कि लोग समझें कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या कहा जिसे माना जा रहा है कि भारतीय संसद के इतिहास की एक निहायत जघन्य घटना है। क्योंकि उन शब्दों को अगर हम इस्तेमाल न करें तो बहुत सारे लोग समझ ही नहीं पाएँगे कि आखिर है क्या। हो सकता है कोई हल्की फुल्की बात कह दी हो, क्योंकि संसद में तो सांसद बैठते हैं, वे लोग तो बहुत ही नेता होते हैं, बड़े मार्गदर्शक, तो वो कैसे गाली गलौज करेंगे। लेकिन जो उन्होंने बातें कही वो ऐसी बातें हैं जो आमतौर पे आजकल सड़क पर, गली में, पार्क में आजकल अजीब किस्म के लोग, खुराफाती लोग, जिनके दिमाग में, जिसके, जिनके दिल में समाज के कुछ बड़े, आ, हिस्से के लोगों के प्रति नफरत भरी हुई है, हिंसक हिंसक एक तरह का एक्सप्रेशन है उनके दिमागों में, उनके मन में, वायलेंट एक्सप्रेशन। जो लोग शब्द निकालते रहते हैं वैसे ही शब्द भारत की संसद में निकाला गया। लेकिन Ramesh Bidhuri, उनको अभी तक, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, भारत की संसद खासकर Lok Sabha को चलाने वाले लोग और उनकी पार्टी के जो पदाधिकारी हैं उनकी तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई है। संजय सिंह के खिलाफ कार्रवाई हो गई, अधीर रंजन चौधरी के खिलाफ कार्रवाई हो गई, राघव चड्ढा के खिलाफ कार्रवाई हो गई, और तो और कोर्ट कचहरी के जरिए राजनीतिक जो लोग थे उन्होंने राहुल गांधी के खिलाफ भी कार्रवाई कराने की हर कोशिश की और कार्रवाई हो गई थी। लेकिन उन्होंने संसद में कुछ नहीं कहा था, पब्लिक मीटिंग में कहा था, और किसी व्यक्ति, खासकर कोई निर्वाचित पद पर बैठे किसी व्यक्ति के लिए नहीं कहा था। लेकिन यहां तो संसद में खुलेआम कहा गया और ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया गया जो न केवल प्रतिबंधित है संसद में, बल्कि अमर्यादित है आम आदमी के लिए भी। जो मेरी जानकारी है, उनको चेतावनी केवल दी गई कि आइंदा ऐसा नहीं करना। जैसे लगता है कि कोई हल्की फुल्की बात उन्होंने कह दी थी। इसके अलावा उनकी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं नड्डा साहब, उन्होंने उनको एक नोटिस भेजा है, कारण बताओ नोटिस, जो आमतौर पे अनुशासनहीनता के मामलों में भेजी जाती है, और उसमें 10 दिन का वक्त दिया है उनको जवाब देने का। जब पत्रकारों ने Ramesh Bidhuri से पूछा भाई आपकी क्या पोजीशन है, तो उन्होंने कहा कि हमें कुछ टिप्पणी नहीं करनी है। तो ये स्थिति है भारत की संसद की। उस संसद भवन में ये सब हुआ जिसका अभी-अभी उद्घाटन हुआ है औपचारिक तौर पे। पुरानी जो संसद की बिल्डिंग है उससे शुरुआत हुई संसद के विशेष सत्र की, और पुनः एक दिन के बाद सारे लोग नई बिल्डिंग में उन्होंने आकर के अपना आसन ग्रहण किया और कार्रवाई शुरू हुई। माननीय प्रधानमंत्री ने और माननीय स्पीकर ने दोनों ने अपने भाषण में नई संसद को, नई संसद की नई बिल्डिंग को उसको भव्य बताते हुए, शानदार बताते हुए ये कहा कि यहां एक नई कार्य संस्कृति की नींव डालनी है। उन्होंने कार्यशैली की बात ही केवल सुधारने की नहीं की, उन्होंने कहा कि शालीन रहना है, हमें एक नया नया उदाहरण पेश करना है इस बिल्डिंग में। और इस बिल्डिंग में खासकर Lok Sabha भवन में सभा कक्ष में सेंगोल जो रखा गया है उसका भी जिक्र किया गया।
उस सनातनी सेंगोल को ग्लोरीफाई भी किया गया। अब मेरा यह सवाल है कि क्या इस नई बिल्डिंग की शुरुआत इस तरह से होगी? इस तरह से जो हुई है, अब तो हो चुकी है, उस पर क्या कड़ी कार्रवाई नहीं होगी? देश के तमाम विपक्षी नेताओं ने इसकी भूरी भूरी निंदा की है। राहुल गांधी Danish Ali के घर जाकर के उनसे मिले, अफसोस ही नहीं जताया, बल्कि उन्होंने कहा कि आपके हर कार्रवाई में हम आपके साथ हैं। आप जो स्पीकर महोदय को आप जो लेटर लिखे हैं उसके भावना से के हम लोग साथ हैं और हमारी पार्टी आपको न्याय दिलाने के लिए कटिबद्ध है। अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी के नेता ने तो कहा कि इनको, यानी Ramesh Bidhuri को हमेशा के लिए इलेक्शन लड़ने से वंचित किया जाना चाहिए। सुधांशु त्रिवेदी जो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, उन्होंने भी निंदा की है और कहा है कि ऐसे असंसदीय शब्दों के लिए भारतीय जनता पार्टी उनकी निंदा करती है, उनकी मतलब सांसद की। अब सवाल यह है कि क्या ये असंसदीय शब्द केवल है या ये जघन्य शब्द है? ये आपराधिक मानसिकता की अभिव्यक्ति है। ये धमकी ही नहीं है, नफरत है। ये घृणा ही नहीं है, हिंसक हिंसक ढंग से एक निशाने, निशानदेही है, निशाना बनाया जा रहा है, धमकी दी जा रही है। तो ये जो बात है, मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी इस मामले में अपने पार्टी के सांसद को कहीं ना कहीं बचा रही है। दोस्तों, संसदीय जो कार्य नियमावली है उसके हिसाब से स्पीकर को इस मामले में अपार शक्ति प्राप्त है। वो सस्पेंड कर सकते हैं पूरे सत्र के लिए, या जो अभी मौजूदा Lok Sabha के जो कार्यकाल बचे हैं उस समय तक के लिए कर सकती है, कमेटी में मामला भेज सकते हैं वो। इसके अलावा वो चाहें तो आपराधिक कार्रवाई इसको समझते हुए कानून अपना काम करे, इसके लिए वो पुलिस को या कानून को, कोर्ट को ये रिफर कर सकते हैं मामला। लेकिन ऐसा कुछ अभी तक नहीं हुआ है। तो Ramesh Bidhuri का जो मामला है वो नई Parliament बिल्डिंग में, Lok Sabha के नए सभा कक्ष में एक ऐसी घटना घटी है जो इसके इतिहास में हमेशा के लिए दर्ज हो गई। और दोस्तों, दूसरी जो हमारी आज की महत्वपूर्ण खबर है वो यह है कि महिला आरक्षण विधेयक को लेकर सियासी गलियारे में हलचल है। राहुल गांधी ने इस बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनसे जब सवाल पूछा गया कि आपकी पार्टी ने 2010 में आपकी पार्टी की नेतृत्व में चलने वाली सरकार ने यूपीए की राज्यसभा में इसे पारित किया था, लेकिन Lok Sabha में पारित नहीं कर सकी। आज आप कह रहे हैं कि इसमें ओबीसी की महिलाओं का भी कोटा निर्धारित किया जाएगा या किया जाना चाहिए, जिसे भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकार ने नहीं माना है। आप इसके लिए बीजेपी सरकार को, मोदी जी के नेतृत्व को सवालों के कटघरे में खड़ा कर रहे हैं, लेकिन आपकी सरकार ने 2010 में ऐसा क्यों नहीं किया? क्या वजह है? इस पर राहुल गांधी ने बिल्कुल साफ शब्दों में कहा कि मुझे इसका बहुत खेद है, इसका दुख है। उन्होंने इसके लिए रिग्रेट जाहिर किया। एक बड़े राजनेता का ऐसा बयान आमतौर पे भारत की राजनीति में कम आता है जब वो अपनी पार्टी की, अपनी ही पार्टी की सरकार की वो आलोचना करे। और उन्होंने कहा कि गलत हुआ था। अब सवाल यह है कि उनके रहते हुए गलत क्यों हुआ? अब इस पर तो विस्तार से पूछे जाने की जरूरत थी। वो क्या कहते कोई नहीं जानता, लेकिन उन्होंने एक बात कही और वो कई बार वो कह चुके हैं कि उनकी पार्टी ने और उनकी पार्टी की अगुवाई वाली सरकार ने जो इनिशिएट किया था जाति जनगणना का मामला, उसे मौजूदा सरकार जल्दी करा, कराए, उसको करा देना चाहिए था, अब तक जो नहीं करा रही है। एक तरह से बीजेपी सरकार को कटघरे में खड़ा किया कि जातिवार जनगणना को वो रोक रही है। लेकिन दोस्तों, मैं बिल्कुल साफ शब्दों में कहूंगा कि भारत में आज तक 1931 के बाद कोई जातिवार जनगणना नहीं हुई है। तो राहुल गांधी जी को यह साफ कर देना चाहिए था कि वो जातिवार जनगणना नहीं थी, बल्कि वो socio economic and caste census का एक रूप था, यानी सामाजिक आर्थिक जाति सर्वेक्षण था। सच्चाई ये है। 1948 के जनगणना कानून के तहत भारत के जनगणना आयुक्त के कार्यालय द्वारा उसे इनिशिएट नहीं किया गया था। इसके बावजूद कि यूपीए की सरकार ने संसद में और संसद के बाहर एश्योर किया था कि जातिवार जनगणना इस बार कराई जाएगी, लेकिन 2000 में 2011 में ऐसा नहीं हो सका। जातिवार जा, जनगणना के पूरे होने के बाद ये जो सर्वे है ग्रामीण विकास मंत्रालय के तत्वाधान में कराया गया था। तो ये फैक्ट्स को रखना जरूरी है, क्योंकि पत्रकार भी इसको लेकर कंफ्यूज्ड है। एडिटोरियल में लिखा जा रहा है, इसको जनगणना बताया जा रहा है।
तो जो भी आंकड़े हैं वो आज तक पब्लिक नहीं हुए, भले ही वो सर्वेक्षण था ग्रामीण विकास मंत्रालय के तत्वाधान में और स्टेट और तमाम एनजीओ वगैरह के सहयोग से किया गया था, उस पर कई हजार करोड़ खर्च कर दिए गए। उसके आंकड़े अभी तक पब्लिक नहीं है। 2015 में कुछ एक उसके आंकड़े अरुण जेटली जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पब्लिक किया था, लेकिन वो कुछ एक आंकड़े थे सेलेक्टेड। वो क्यों आंकड़े आज तक गोपनीय हैं कोई नहीं जानता। मौजूदा सरकार ने, अमित शाह जी ने कहा, प्रधानमंत्री जी ने कहा, सभी कह रहे हैं, सारे देश के नेता कह रहे हैं बीजेपी के, कि अभी जो जनगणना होगी, ये जातिवार जनगणना नहीं बात कर रहे हैं, वो केवल कह रहे हैं जनगणना जो होगी और फिर इसके बाद परिसीमन जो होगा सीटों का Lok Sabha के, उसके बाद, उसके बाद ही जो महिला आरक्षण है ये लागू किया जाएगा, सीटें तय की जाएंगी। दोस्तों, अमित शाह जी जो देश के गृह मंत्री हैं वो तो ये कह चुके हैं कि 2026 तक ये हो पाएगा, हो सकता है उसके बाद भी हो, जैसा लोग कह रहे हैं। चर्चा तो ये है कि 2029 से पहले ये नामुमकिन सा है, क्योंकि पहले जनगणना होगी, वो 2024 के बाद होगी, चुनाव के बाद, फिर इसके बाद परिसीमन होगा, तमाम कमेटियां बनेंगी और इसके बाद उसकी फाइंडिंग आएगी और तब चुनाव हो पाएगा। आई मीन सॉरी, आपके पास फिर वो सीटों का निर्धारण होगा और उसके मुतल्लिक फिर आरक्षण तय होगा। तो कुल मिलाकर अब एक बड़ा सवाल उठता है कि स्पेशल सेशन संसद का क्यों बुलाया गया, इतना खर्च करके आखिर क्यों विशेष सत्र भारत की संसद का बुलाया गया? जब आरक्षण का जो विधेयक पारित हुआ, अब यह साबित हो रहा है ना कि यह आरक्षण का विधेयक पारित करने के लिए किया गया था स्पेशल सेशन, क्योंकि इसके अलावा तो कोई महत्वपूर्ण घटना हुई नहीं। भाषण भूषण तो होता रहता है हर विषय पर, कानून तो सबसे बड़ा यही पारित हुआ। तो ये पोस्ट डेटेड चेक जो है, ये आरक्षण विधेयक महिलाओं का क्या है? एक पोस्ट डेटेड चेक है कि भैया आज हम आपको चेक दे रहे हैं और ये चेक जो है इसका भुगतान उस पर जो तारीख हम लिख रहे हैं वो 2026 का लिख दे रहे हैं। तो आज का जो पैसा है, आज जो आपको पैसा देने की बात कर रहे हैं, ये 2026 में निकाल लीजिएगा आप। तो ये जो पोस्ट डेटेड चेक जैसा आरक्षण आपका है, अगर इसी को लाने के लिए आपको ये सत्र बुलाना था तो आप अगले सत्र में, जो अगला सत्र आ रहा है Parliament का रेगुलर सेशन, उसी में रख सकते थे या उसके बाद रख सकते थे। तो इसका यह मतलब निकलता है कि यह सिर्फ और सिर्फ राज्यों के चुनाव में जो होने वाले हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में, वहाँ फायदा पाने के लिए और फिर 2024 के Lok Sabha चुनाव में अपने लिए फायदा कर पाने के लिए कि महिलाओं को बताएँ कि हमने आपके लिए यह लाया है जो यूपीए नहीं ला सका था, इसके लिए किया गया। अब कुछ लोग तो और भी कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि इसलिए भी किया गया कि अवॉइड किया जाना, किया जा रहा था कुछ बड़े देश के उच्चाधिकारियों को कि वे संसद का उद्घाटन करें। इस तरह की बातें भी कही जा रही हैं, लेकिन मैं गपशप में यकीन नहीं करता, मैं तथ्यों पर बात करता हूँ, इसलिए हम और चीज़ों की चर्चा नहीं करेंगे। और बिल्कुल चलते चलते दोस्तों, एक तीसरी छोटी सी खबर है जो आमतौर पे देश के बड़े अखबारों में तो आई है, लेकिन यूट्यूब पर जिसकी चर्चा आमतौर पे नहीं हो रही है, और वो ये है कि उमर फारूक, ये जनाब उमर फारूक आप जानते हैं, मीर वाइज, बहुत बड़ा धार्मिक ये पद है जम्मू कश्मीर में। तो मीर वाइज उमर फारूक साहब इनको रिलीज किया गया है। ये 2019 में जब आपका 370 अनुच्छेद को निष्प्रभावी किया गया था, उसकी कुछ धाराओं को, उस वक्त से ही इनको नज़रबंद रखा गया था। तो पूरे चार साल की नज़रबंदी के बाद वो पहली दफ़ा बाहर आए हैं और उनको आ, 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 शुक्रवार को उन्होंने जो जम्मू कश्मीर की श्रीनगर की जो जामिया मस्जिद है, 600 साल पुरानी मानी जाती है, उस पर उसमें वो जाकर के जुमे की नमाज उन्होंने पढ़ी और उसका नेतृत्व किया और खैर मकदम किया गया उनका लोगों द्वारा, नेताओं ने भी जम्मू कश्मीर के खैर मकदम किया। इससे मेरे मन में एक बात उठती है जो बिल्कुल उसी को रखकर मैं अपने कार्यक्रम को आज ख़त्म कर रहा हूं कि क्या इसको ये माना जाए कि जम्मू कश्मीर में सरकार चुनाव कराने की तैयारी कर रही है, क्योंकि रिलीज़ करना ऐसे महत्वपूर्ण हस्तियों को जिनसे पहले खतरा माना जा रहा था, अब अचानक रिलीज़ करना सद्बुद्धि है। मैं तो इसको, इसकी ये अच्छी बात है कि लोगों को रिलीज़ किया गया है। जेल में रखना राजनीतिक लोगों को या समुदाय विशेष के नेताओं को, ये डेमोक्रेसी नहीं है। लेकिन ये डेमोक्रेसी का जो एक चित्र पेश किया जा रहा है, क्या ये चुनावी तैयारी है? तो आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।